हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? मेरे चैनल में आपका स्वागत है। आज मैं आपको किचन के कुछ टिप्स बताऊंगी जिसका उपयोग करके आप अपने समय का सदुपयोग भी कर सकते हैं, साथ ही अपने समय की बचत भी कर सकते हैं और जो आपका सामान है उसको आप अच्छे से उपयोग में ला सकते हैं। तो चलिए सबसे पहले टिप्स की तरफ हम चलते हैं। ये है पुदीना। इस पुदीने में बहुत मिट्टी लगी हुई है क्योंकि इस समय बरसात का सीज़न है। तो मैं पुदीना धोने का तरीका बताऊंगी। आप हरी सब्जियों को धोते हैं, सब्जियां फैल जाती हैं, पत्ते फैल जाते हैं, सिंक पूरा गंदा गंदा हो जाता है। लेकिन मैं बताऊंगी कि आप अपनी हरी सब्ज़ी को किस तरह से धो सकते हैं। तो ये है प्लास्टिक बैग, ये सबके घर में मिलता है, सामान आता है इसमें। मैं इन बैग को कभी फेंकती नहीं हूँ। इस बैग का मैं बताऊँगी कि कैसे आप उपयोग कर सकते हैं। तो इस बैग को थोड़ा सा फैला लेंगे और जो हमारा पुदीना है हम उसमें भर देंगे। आप इस तरह से पुदीना, धनिया या मेथी या मूली के पत्ते, कोई भी हरी सब्ज़ी है उस तरह से आप इसको धुल सकते हैं। बहुत ही अच्छे तरीके से ये सब्ज़ी धुल जाएगी, आपको पता भी नहीं चलेगा। आपकी बिल्कुल जो भी सिंक होती है एकदम साफ़ सुथरी रहेगी, कहीं से भी गंदी नहीं होगी। तो चलिए हम इसको धोने का तरीका आपको बताते हैं। तो ये पूरी थैली में मैंने ये पुदीना भर लिया है। इसके बाद मैंने सिंक में एक बड़े साइज़ का बर्तन रखा है। आप कोई भी बर्तन ले सकती हैं, भगोना या कोई थाली ले सकती हैं। मैंने ये स्टील की परात रखी है। इस परात को मैंने ऊपर तक पानी से अच्छे से भर लिया है और भरने के बाद मैं जो पुदीने की थैली थी, जो बैग था, उसको मैं इसमें इस तरह से डुबो कर साफ़ करूँगी। तो पुदीने में जो भी मिट्टी भरी हुई है वो सारी निकल जाएगी। और देखिए एक भी पुदीने का पत्ता बाहर नहीं निकला है, कोई भी सिंक में फैलारा नहीं हुआ है और बहुत साफ़ सफाई से ये पुदीना साफ़ हुआ। तो देखिए ये सारी मिट्टी निकल गई। मैं इसके बाद इसको एक और दो बार और इसको धुलूँगी, तो जिसमें जो भी इसकी गंदगी है, जो भी पुदीने की मिट्टी है, वो सारी साफ़ हो जाएगी। तो देखिए मैंने दोबारा फिर से परात को पानी से भर लिया है और भरने के बाद इसको फिर से मैंने इसमें डुबोया है। और इस तरह से देखिए जो भी गंदगी थी थोड़ी सी बची हुई वो भी इसमें बिल्कुल साफ़ हो गई है। इसके बाद हम एक बार और इस पुदीने को धुलेंगे और ये एकदम साफ़ हो जाएगा। तो इस तरह से आप अपनी पुदीना या धनिया या कोई भी हरी सब्ज़ी है, पालक है, कोई भी है, उसको आप इस तरह से धोएंगी तो आपकी सब्ज़ी एकदम साफ़ हो जाएगी। आप इसको बहुत अच्छी तरीके से कर सकती हैं और इसको करने का कोई झंझट भी नहीं है या कोई कठिनाई भी नहीं है, बहुत सरलता से ये हो जाता है। और देखिए सिंक एकदम साफ़ लग रही है, कहीं भी पत्ता नहीं फैला है। तो देखिए मैंने ये पूरा पुदीना धुल लिया है और एकदम साफ़ हो गया। पानी भी देखिए बिल्कुल साफ़ है, यानी कि पुदीने में कोई भी गंदगी या मिट्टी नहीं भरी हुई है। तो देखिए हमारा पुदीना ये इस तरह से हो गया। मैंने इसको दो तीन मिनट इस तरह से इसको टांग दिया कि जो इसमें एक्स्ट्रा पानी था वो सारा निकल गया। अब हम पुदीने को ताज़ा कैसे रखें तो ये भी मैं आपको बताऊंगी। तो ये सारा पुदीना मैं थैली से निकाल कर एक प्लेट में कर लूँगी और आपको बताऊंगी कि पुदीने को आप किस तरह से रखेंगे तो आपका पुदीना आठ से दस दिन तक एकदम ताज़ा बना रहेगा। आप जब भी इसको निकाल कर आप इस्तेमाल कर सकती हैं, चटनी बना सकती हैं, जिसमें भी आपको डालना है आपका पुदीना।
एकदम हरा भरा बना रहेगा। तो सबसे पहले इसमें जो डंडी है मोटी मोटी उनको हम बाहर निकाल देंगे। तो देखिए इस तरह से पुदीना तैयार हो गया। अब हम इसको रखेंगे बॉक्स में। तो ये बॉक्स भी हर घर में होता है, हर लोग यूज़ करके जाते हैं, इसको फेंक देते हैं। मैं इन बॉक्स को भी नहीं फेंकती, इन बॉक्स को मैं इस तरह से उपयोग में लाती हूँ। तो देखिए मैंने इसमें छोटे छोटे होल कर दिए हैं, जिससे पुदीने में या कोई भी आपकी हरी सब्ज़ी है उसमें जो भी एक्स्ट्रा पानी हो थोड़ा सा निकल जाए। तो देखिए इस बॉक्स में मैं पुदीने को भर दूँगी और भरने के बाद इसको हम फ्रिज में रख देंगे। तो आपको जब भी ज़रूरत हो आप फ्रिज में से निकाल कर इसका इस्तेमाल करिए। हमेशा आठ से दस दिन के लिए एकदम हरा भरा ये पुदीना आपका बना रहेगा। इस तरह से आपका पुदीना है, धनिया है, मेथी है, कोई भी हरी सब्ज़ी आप इसको इस तरह से रखिए, आपकी आठ से दस दिन तक एकदम हरी भरी सब्ज़ी बनी रहेगी। तो ये तरीका आप ज़रूर आजमाइएगा। दूसरा तरीका है मेरा, दूसरा टिप्स है मेरा हरी मिर्च। गर्मियों में हम लोग हरी मिर्च काटते हैं तो हमारे सारे हाथों में जलन होती है। तो मैं ये तरीका आपको बताऊंगी कि आप इस तरह से हरी मिर्च काटेंगे, आपके हाथ में बिल्कुल भी जलन नहीं होगी। आप कितनी भी हरी मिर्च काटिए। तो सबसे पहले हम लेंगे एक कांटा, ये भी हर घर में मिलता है, बहुत ही सरल तरीका है। तो सबसे पहले मिर्च की हम काट देंगे डंठल। तो मिर्च के हमने सारे डंठल निकाल दिए और निकालने के बाद मैंने ये चार मिर्च ली हैं और इन मिर्च को मैं जो कांटे की आगे की साइड होती है उसमें इस तरह से देखिए फंसा दूँगी। और फंसाने के बाद अब मैं बताऊंगी कि इन मिर्च को हम कैसे काटेंगे। तो हम एक छोटी कैंची लेंगे, ज़्यादा हर किसी के घर में किचन में कैंची होती है। तो कैंची से हम इस तरह से देखिए मिर्च को काटेंगे। देखिए कितनी सरलता से ये मिर्च कट रही है और आपके हाथ में बिल्कुल भी जलन नहीं होगी। इस तरह से आप कितनी भी हरी मिर्च काट सकती हैं। काटने के बाद हरी मिर्च को भी आप इस तरह से बॉक्स में रख सकती हैं। तो आपका जो बॉक्स में से आपका जब भी मन हो आप उसमें से मिर्च निकाल के खा सकती हैं, आपकी मिर्च भी ख़राब नहीं होगी। तो देखिए कितनी सरलता से ये हरी मिर्च कट गई है। तो आप अपना ये टिप ज़रूर इस्तेमाल कीजिए, आपकी हाथों में कभी जलन नहीं होगी। और बहुत अच्छे तरीके से देखिए एकदम अच्छा सा पीस इसमें मिर्च का कटा है। तो ये वाला भी टिप्स आप ज़रूर यूज़ कीजिएगा, बहुत ही बढ़िया टिप्स है। तीसरा टिप्स है मेरा ये खीरा। ये खीरा हर घर में खाया जाता है, आप भी खाते होंगे, हम भी खाते हैं। तो क्या होता है कभी-कभी हमारा आधा खाने का मन होता है कि हमारा पूरा खीरा खाने का मन नहीं है, तो हम किस तरह से उस आधे खीरे को रख सकते हैं, क्योंकि अगर हम बाहर रखेंगे तो खीरा हमारा सूख जाएगा। तो सबसे पहले हम खीरे का जो जहरीला पार्ट होता है इस तरह से हम उसको घिस कर निकाल देंगे और निकालने के बाद हम आधा खीरा निकालेंगे, जो आधा खीरा हमने अपने उपयोग में लाना, फिर हमारा खीरा बचा पीछे के साइड का। तो जिस खीरे के आगे का जो साइज़ होता है उसको हम इस तरह से खीरे में लगा देंगे। तो बाकी का खीरा भी हम इस तरह से फ्रिज में रख के दो से तीन दिन के लिए आप इस्तेमाल कर सकते हो। ये ना सूखेगा ना ही ख़राब होगा। तो इस तरह से आप खीरा रख दीजिए, आप दो दिन के लिए इसको इस्तेमाल कर सकती हैं, दो दिन बाद कर सकती हैं। तो ये मेरे ये kitchentips हैं जो आपके बहुत ही काम में आने वाले हैं। इन kitchentips को आप करके अपने समय का सदुपयोग कर सकती हैं, आप अपने सामान की बचत भी कर सकती हैं। और मेरे ये टिप्स कैसे लगे मुझे ज़रूर बताइएगा। Thank you very much.